तो आज हम बनाएंगे बहुती easy और बहुती tasty सा breakfast तो आप देख सकते हैं एकदम फुला फुला और बहुती yummy सा है ये तो इसे ना तो हम बेलेंगे और ना ही fry करेंगे बहुती कम तेल में बन कर ये तयार होगा तो आईए हम देख लेते हैं कि इसे हमें कैसे बनाना है और इसको बनाने में किन चीजों के जरुत होगी तो सबसे पहले हम लेंगे grinding jar और उसमें डालेंगे एक कप सूजी फिर हम लेंगे आधा कप दही और उसी कप से हमें आधा कप पानी लेना है और वो भी इसमें आट कर देना है इसके बाद हम इसे grind कर लेंगे और इसका हम batter त्यार कर लेंगे ये देखे इसका batter त्यार हो गया है तो इतना थिक हमें batter बनाना है उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चमच कॉण फ्लॉर यानि की आरा रोट और उसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें लंस नहीं होने चाहिए इस बात का ध्यान रखेंगे फिर हम लेंगे एक हरी मिrč उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ खीरा हरी मटर टमाटर और बारी कटे हुए प्याज फिर हमें इसमें डाल देना है बारी कटा हुआ हरा धनिया और स्वात के अनुसार नमक तो यहां पे मैंने आधा चमच नमक डाला है और इन सारी चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे फिर हम लेंगे तो यहां पे हम इसमें half package इनो डालेंगे पूरा package का इनो हमें नहीं डालना है और उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और यह देखिए इतना थिक हमारा बैटर होना चाहिए अब हम लेंगे एक तड़का पैन और इसमें डालेंगे थोड़ा सा ओील फिर उसमें हम डालेंगे mustard seeds और फिर हम उसमें जो बैटर त्यार करके रखे थे वो डालेंगे तो इसमें आप अपने according बैटर डाल सकते हैं तो यहां पर मैंने छोटे चमच से तीन चमच बैटर इसमें डाला है और फिर उपर से हम थोड़ा सा इसमें oil डालेंगे और इसे हम low flame पे धक के 5 मिनट के लिए पकाएंगे flame को high नहीं करेंगे low flame पे यह बहुत ही अच्छा पकेगा और यह देखे यह एक side में सिख चुका है तो इसे हम पलट लेंगे और फिर हम थोड़ा सा oil डालेंगे और फिर से हमें इसे धक करके 5 मिनट के लिए पका लेना है और इसको हम low flame प से हमारा यह tasty और yummy सा breakfast बनके ready है तो आपने देखा इसको बनाना बहुत ही आसान है तो आप इसको अपने घर पर try करिए यह सबको बहुत ही पसंद आएगा तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो like जरूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो subscribe करके bell icon जरूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी आने वाली नई नई breakfast की recipe आप तक सबसे पहले पहुँच चके और यह देखिए यह कितना fluffy और कितना फुला फुला सा बना है तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई breakfast की recipe के साथ take care